यूंकेन बह गड़ा नमक एक घुसलवारदेन भुवा में पोसित हम तो उसमें, जो है ऐसे औसे इसे कीमजय और गो इसमें लड़का और लड़की रहता है जो लर्का घुसलवारदेन भुवा में सरकार दुआरा पोस्ते होता है तो अब तक 2004 से लेकर 30 अप्तुबर 2022 तक वह वहां में उस्तर बाडिन की रूप पेकाल करता है तो ओम डेटे टुन 7 अप्तुबर 2022 को पास बेकिम जो कॉंप्लेजन जो तादाम समनाम की दुआ रहा वो तुइन बच्ची को जो उसमें जो है गलत बेवार होता है उसके उसके लिए जो SMC और जो उनके गाउंगोरा को investigation के लिए बताया जाता है उसके दौश उसमें जो है 29 अक्तुबर 2022 को पिर उन लोग में मीटिंग करता है उसके दौश में बहुत कि लिए जो यमकें दौवारा जो क्या ओला रेप सेक्शल एसल सेक्शल हरस्समें इस परिकार का जो गोने पाए जाता है तो 30 अक्तुबर को जो है उसका दौश अचानक जो है 30 अक्तुबर को जो है पिर तातों पिये से जो फुलिस तीम आ जाता है तो उसमें उन्होंने एसमसी की तौप से कोई information नहीं दिया गया है पिर आपनों से कई रिसोर्स से पता चला होगा या पैरेंस के दौ़ारा या किसी सोर्स से पता चलने के बद वहां आता है जो हमकिन मागरा पो रिस्क्यू के लिए आता है तो उसमें कारों से जो है उसको उठा के लेकि जाता है पुलिस वारा तो तीस उक्तूबर को नेक्स दे पीर वापुस आता है लोकेल में जिसको समझोता करेंगा जितना जो इशू हुआ है उसको कुसिस करता है बागरा के टीम और उनके जो भाई भाई भाईन सांजोग भुड़ा आके पीर कुमिंट्री होल कारों में मीटिंग किया जाता है उसमें लेकिन लोकेली सेटल करने कुसिस करता है लेकिन नहीं होता है इसमें जो कि एफिसें था अपका पैरेंट जो Ojkar जो प्रफोर पस्याथा-फैमेली जो है. उसमें जो में पुर्षिफ करता है. पिर उसमें जो है और जो है जो इस मुझाता है जो एशों और तो आजाता है. पिर यॉम्केन बागराज जो है उसका साथ ही उसको लेके वहां बागाने का साथ देता है वहां से जो 30 अप्तवर को गाय हो जाता है तो उसके बाद जो SMC जो information देता है तो उसका जो parents को बताता है तो एक नवेंबर 2022 को जो है तो इन दोटर की पिताजी जो parents जो है वो जो है एक नवेंबर 2022 को आपका पॉक्सो एड के तहट जो है रेजिस्टर होता है तो इसका बाद होने के बाद चार 2011 नवेंबर 2022 को SPCUME दोक्तर एरिक वाग्रा जो उसमें आता है इस पर बेरिविक्शन करता है तो उसमें जो है multiple जो है बेक टीम जो है उसको डिवेल हो जाता है तो उसकी बाद मेडिकल टीम जो है चे नवेंबर 2022 को मेडिकल टीम भी होता है और मने को पौंचता है पौंचती के बाद जो जिदना जो मेडिकल के तरफ से जो काम करना था उसमें होता है तो उसमें होता है उसकी बाद 9-11-22 को फिर से यहां से जो इस्टेट लेवल से चायल कोमिशनर जो आता है तीम महां कारों पोंचता है उसमें जो है कई परकादा जो आपका जो इस्टेटमेंट और जिदना जो इस्टेटमेंट होता है और कई परकाद बच्चों को पुरा बाइस बच्चों एक इस बच्चों को फोरा वहां में इस्टेटमें रिकॉर्ट किया जाता है तो दो दिन नाइन टेन में दो दिन बेटके उसमें पूरा दितल इंप्रमेशन वहां से दे देते हैं तब तक जो है योंकिन बागरा जो एक्यूज वहां से फरार हो जाता है और कुछ भी नहीं मिलता है तो 42 देज की बाद आप योंकिन बागरा को यहां पता चलाए कि दैनियल पाटिन का साथ आपका पापु नाला इतानगर में जो एरेस होता है तो मैं यह इस सलसला में आया हूँ तो इसे मैं मैं एपिल करना चाहूंगे सरकार जो हायकोट से जो इस तरह के जो संगीन जो आप राजी को फोले घुनल आ हम लूदक अले कत्रा से काली नहीं और इन बाचों के लिए कात्रा से काली नहीं गहिए और इनको और बेल देके आज सुनने में आया है, हम लो तो पता नहीं चला, और सुनने में आया है, बेल में गुमा है, गुम गाया है, तो गुमने का बाद जो बच्चों जो है कही तरह कैसे बच्चों का माता मेंचल ठोर्मा हो जाता है, क्योंकि आज थमाटाइज हो कि बच्च और इनको हमें justice देना है, justice चाहिए, और हम इसको capital punishment देना चाहिए, मैं मेरा तरब से ये मांग है, AJ issue chairman, मेरा तरब से ये मांग है, और इसको past record में ट्रेल किया जाए, आज जो देखने को आया है, नो मैना हो गया, आभी तक past record भी नहीं हुआ, तो आपका देखने से एक साल का अंदर में जो पोक्सो का, जो case जो है, एक साल का अंदर में case जो कॉत्म करना है, तो अब तक देखने से आज देखा है, तो मुतलब जो, मुतलब case अभी ट्रेली ही नहीं हुआ, जो की 217 दिन, 280 days हो चुका है, तो और इसमें भी हम देखा गया है कि एक ट्रेल जो जो देख सिदूल किया जाया है, उसमें देखा है, 3-4 October को देखा है, दिया गया है, तो 3-4 October को दिया गया है, उसमें से, देखने से, उसमें देखने से, पोरा holiday होता है, वो माइना में, तो उसमें तो कभी case होगा नहीं, इसलिए मैं Honorable High Court से में अपिल क करता हूं, इस जो देख को प्रीफोंड किया जाए, रिशिदल किया जाए, मैं यही मना रिकोस करता हूं, उसमें क्योंकि देखा गया तो, उसमें तो फुरा, पुरा holiday ही, ज्यादा holiday रहता है, तो इसलिए मैं, मैं, सभी मन यह से, अरुनाचली से, और भारत से, भारत के ज किया जी देख करता हूं, बेटी तु सबका है, आपका भी है, हमारा भी है, इस तरह का जो संगीन जो किनोंबना करने हुला, करी से करी सका जाया है, कि तिल पानिशमेंट दिया जाए, मैं तो यह कह एप्यल करता हूं, यह जो आपका जो कर्विनिल है, कि idea को से की मतोब न नहीं बहुता हूं, ना पर्टिकॉलर जाच से, ना पर्टिकॉलर रिलीजन से, क्योंकि क्रिमिनल तो क्रिमिनल है, उस पर्टिकॉलर आत्मी को ही पनिस्मिन देना चीए, ताकि एक मतलब ये जो एक इतिहास में रिकॉर्ड रहा है, इस तरह का जो संगीन जो अफरादियोला को करी से, करी सकशागी, यही महनों हाई कोट से मंतलकास करता हूं, और देख को रिसितल किया जाए, अभी तो हम बचा है, अब तक तो नव महिना चल गया है, तो देखने में आया तो एक साल होने कि ब्सक्राद है, तीन महिना में तो अभी आपका वेज़े हैं, वोलीडे होने के बज़े से केस हो गए नहीं, इसलिए मैं तो इसीज को मना, देट को फ्रीफॉंड किया जाया है, जासे महीं यह डिकोस करता है। वे विक्तिम देमीरी का पेरेन है, जहने दने का फिर नगवा पहुंचा है, और स्यामे मेद्या में भी आया है, अभी विच्छारों का बारे में योंकिन बबरागा बारे में वीब और बारे बच्छा का जाए हैं। इसलिए मेरा कहना है कि मेरे दूभ एक अनपरालेका है, पिस भी परालेका हैं तो हम सीयो में टिस्टिक से ब्लोग आता है पराविका नहीं है फिर भी इस केस का बारे में तो कुछ भी बिल्खुल माले मैं आगा समुर से लेकिन उस समय में ऐसे हुआ चाह डीपारमिल का एक प्रोटेक्शन डीपारमिल का एक दिमा है और उसने बुला यह केस इसे करने इसे करने सकेंद एसा की तीम, कि दोनु तीम ले आपने अच्छा से सापगें, ये केस बदमें अच्छा से सापग करेगा, और जरस अच्छा नवत भी केस सापग, भी कोखो केस जेवाना आपने पत्मत, इसे बदमें, और ये इक रता, सब्सक्रणा दो मात भी केस सापग मैं हमें से उसका साजा कात्राता हो, आसे ही ऌत, तो मत वहिक्मज भी करेगा, तो ऐसے हो गばい प्रकु सापग, बश्तीना आख चकेते, आपने अर्स तो कहा अभी केस आपने, प्रकि Wakandha, K took fine during business time कि अमनुक देखा थो अ कि सुनए सुना तो यह बार में मतभी यह बैल आख यह कि ऐसे उना है तो यह यह कि अमनुक फिर दूर लगा हैं मच्छा लोग फिर सुनगे मतबस्दार लग रिए गो बारमने शीतों कि अलों को तो पहले से दर्राथ रखाएं लगा हैं मारेगा प्रवाइक के पानी के अंदर तुम नोग भी लास्क नहीं मिलेगा इसे बूंके दरागे रागते हैं हम लोग दो उल्दा कर दिया मतब बच्छा इसको नहीं जाएगा बनने से भी तुम क्यों नहीं जाएगा इसको नहीं जाएगा पराय करना है हम बिना बरा लिका होके इसलिए हम अंदर लवार करके क्या क्या करके मेनद करके मतब बच्छा दोनों ने बताया तो यह पुरा मतबन भी बता लिया तो ऐसे करके यह कैस हम उत्वागी मतब बच्छा दोनों ने जाएगा तो यह प्यान बताद लिया तो यह पुर्टीन से तुन्दी जू तक उसका कुई मतब यह आथा बताने यह कोन किसको क्या कर दिया वो सब कुछ ऐसे हो बताने में तो एसे होने का बात हम तो सजा दे रहा होगा सुच्छा है, सजा देके हो सजा खाद रहा होगा या पासी देगा होगा, कोई मतलब कभड करेगा, हमनु का उस तरफ तू ना नेत्रों गें, ना ये रोद अच्छा है, ना तीवी है, ना लाए दे, कुछ भी ने ये कमिनिकेशन, तो इसी कालन मतल कुछ भी यां से कावर ने ने, कोई भी आमनों को कावर देना लगने ने, तो इसलिए हमनों, पिर लास में आमनों को सुनाए, बाहर में है, उसको सुनके तो पिर्दाल लग गया, और ऐसे भी मतलब सुचा है कि, SIT तीम और चल्दें डिपार्मेंट प्रोटेक्शन तीम मतलब आने वतार जुद मरके, मतलब अमलों को मतल जुद मरोटेक्शन की डिल कुसाने कि असे भी सुचा है, तो ये एक्सुन तुम्हे हो रहा है, बता है है, इतना अच्छा से सुन्दर से आमनों को बता दिया, फिर लेकिन असा घ्रदेन ने तया है उटा हमनों को मानु म तो इसका बास बच्चा लुक तू इसकोल नहीं जाएगा ऐसे बोलाता है। तो अदिन को कमाएगा, उसाम को काते है, कना तो इसे करकि कि अच्छा इसी विद मैं तो न दाले ने सकते हैं तो समने स्कुल में तो कुमिक में फिरी में मत अब कना न अखेला था आप बच्छा इसे होने सी वी तौरा मेंड़ा था पंस्ते साल का ताव औरहों । शवरो में दाल के साम상ने। शत्ता पंजां जयता है। उसको रह पता है। इसे हो भी ड्र чисह में ऑ午 देनीे करके पो रहा है। हमने दिनी करके बारोड वर जले दिनी करके पर रहे! दगए तो और तिक से पिता भी है बच्चा पर में इसकुल क्यों ने परिगा गोड़े इसे करके भी लास में देखा है तो बच्चा लोग को तिक से मतब़िये तीछा लोग तुरीव करके रहता है लास में हम लोगो सब को बता है तो ऐसे कहनी है हम लोग तो अपना बच्चा को आच्छा से पराएगा परने लिखने देगा हम लोग तो बढ़ा लिखा नही कि ऋन्या में क्या है जूने गोड़ रहा है किसे चल रहा है क्या का क्या करता है क्या क्या में क्या है। पुरा परवाग करके रहते हैं. अभी बाद भी ना इस पुर जा पाता है ना पराय को भी अगी नहीं पर सकता है. इसे उप्ते मतवागु का बश्चा इसे पुरागु डिफेशिमा है. मेरा बात फैना ही ज्यादा बने क्लिए लिये उने खिर टो अबने के लिये प्रवाग के लिब मतवागाु लिवे ने सिभी पुराशन मेने काना. आर नाई लूजब लूब रौब राउं ग्राजम्ट लूब अविड़ारी की तूपिर्टिक्षा रधंतु का विद बास, रूप का लो फो चाती है, प्योप्ट अप्यादी की तूप्यासरा रहिसोंपी का ऱे लिप्टिम्टिर्ट इपी ज्प का लुफोवच्ट तूप at the moment, to be very honest, has prompted them not express themselves to the core of their heart. The words are not enough. Each member of Sioni district is in trauma and we are going through a time time. So firsty I would like to give and highlight a little bit बाइज़ रिक्टोरी चेली चेलर फिर्टड़ी क्यारि की उन्योटी टॉटने आफ़ दे घजह्ती के ने लिजहीं विट्री लागे मिलने अन्यों की पड़न गीस्टेश् सीन्सलिटख़वति आप ये सब्सक्राइ़ छाले यंजे हैंता पुल्सराइव टाले टॉटने टॉ इन अटर इन वोर्स, you know, one of my, one of XYZ innocent children, she told me, with her nine voice, she told me that she had been raped, assaulted, every three times in a month. And, you know, every time she was yelling for the help, whenever she tried to express herself, whenever she denies the accused, Sri Yukin Bhangra, you threaten that little child that if you reveal the secret to your parents and to the world, I will cut you into thousands of pieces and throw you into the river. That's so terrible. Now, the people of Arnachal Pradesh, imagine, those children are so naive. Even, you know, the incident took place a couple of years back, perhaps, but even I met them two days back, I couldn't imagine what might have gone through them during that time. Not only that, sexual assault meant and rape wasn't, you know, confined to the children. The children, there was activity scheduled day and night. In the morning, there was no teaching learning process in the classroom. Rather, in the classroom, you know, Sri Yukin Bhangra, who discussed about certain virgal, you know, topic in the classroom. He never motivated, encouraged the children about the definition of education, about the importance of education. Rather, in the classroom, he used to flirt with those little naive, innocent children. This is very much painful, not only for the parents, but also for each one of us. And besides that, you know, the children were, you know, sent to jungles to collect mushrooms. Children were taught how to steal animals, chicken, goat, pig, from the neighboring village and bring to him. You know, children were made to do his utensils, wash his clothes, do his kitchen garden. This is so terrible. And besides that, these children were, you know, you know, the children used to cook food for him. And, you know, I'm, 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 I'm little bit, I'm, I'm little bit, I'm, I'm little bit, I'm feeling, Sibri to share this. During when children used to cook food for him, Junkin Bhangra used to come, stand in front of that, X, Y, Z children and, you know, uh, touch her body. And her private part in the kitchen itself. And apart from that, in the night time after, uh, after, you know, after the dinner, children were invited one by one in their, in his room, bedroom. They were forced to watch porn videos. And you know what he said? Look, in the video, those, you know, couples in the video are you and me. We can enjoy it. And children, these innocent children, you know, he, they didn't know, understand what does the porn means. They don't know, and he made those children to kiss him, massage his body with the oil, massage his private parts. And these children were, you know, I, even I could not hear the story. The story is beyond this. Apart from that, many children told me that whenever, many a time, many, many a time, they found themselves lying on the, uh, the warden's bedroom. When they were so surprised, the, the, the moment they wake up in the morning, they were naked. Even the warden was naked, lying in their bed together. And these little knife children, they started suffering from body pain, bleeding. And, and when the little kids complain him, he don't take it seriously. He says, you are lying to me. And gives him a tablet. And besides that, you know, couple of girls told me that many a time in the late night, they used to, uh, children were, you know, utilized, forced to drink alcohol, cook for them. And they were taught how to play housey. How to play cards. Children were involved. And these, and also, uh, you know, one XYZ, uh, you know, little girl told me that many times this XYZ, sometime he invite both little boys and little girls together. and un-dress them and dance together and he would sit and enjoy. This is so terrible, isn't it? And, you know, one XYZ girl told me that, you know, one day, uh, you know, this XYZ, the accused person, Sri Yuken Bhagra, asked him, Are you having a period? and the little girl did not understand what does the term period means no I don't have then bhagra would say you know if you I don't like girls who have period this is so you know pathetic and many a time these children are forced to take medication after dinner and some girls were tired of having those tablets and those you know syrups and whenever they denied to have those medication the accused bhagra would say my dear little kids this is multivitamin if you have this your health will be good so these little innocent kids they don't have a choice but to take the medication and once they take the medication they are in deep sleep so every time since 2014 the children were raped assaulted their voice their voice was suppressed the voice of children by giving them severe punishment you know by threatening them if you reveal I will make you fail in the exam if you reveal I will do the same with your little ones in the class that is in the class 1 basically the accused person Sri Yunkan Bhagra used to target the senior ones class 4 class 5 and one XYJ little girl she told me that you know during the time of farewell the teacher see being a teacher he would suggest those little kids that for the farewell you should wear sexy dress and look in a village like Monegon Karo village where will you get those sexy dress and when they say no we don't have any dress to wear Yunkan Bhagra would bring a scissor and cut their clothes modify give a sexy look and make them wear and dance give a sexy move you know do some sexy dance in the farewell can you imagine any teacher could do that he has you know this Sri Yunkan Bhagra has completely shattered the definition of teacher shattered defamed identity of a teacher because I am also a teacher I know how much I love my student you know what one of XYJ students told me that these children in the picnic they were made to undress and take bath in the river and their nude pictures were taken imagine these little girls who don't have access their parents are uneducated and we don't have access to the other part of the world no internet no social media no nothing where the society is so conventional they could not share the pain the body pain I cannot even imagine even as a grown up lady when I have a period pain I cry and I take a tablet now you imagine the people of Arnachal Pradesh a little girl what might have gone through their child when we grown up lady like while suffering from period pain take a tablet and take a race for one day my words in this press briefing is not enough to share their terrible horrifying story each one of you had to walk into their shoe feel it and you know one of the XYZ students told me that the student during the vacation they were given some task they were they were you know student forced to bring jungle meats vegetables from the vacation and those who failed to bring those eggs local eggs local chickens the fish they were given punishment they were threatened that I will not you will not get sufficient food you will not able to avail the hostel facilities you know is it possible a teacher can do that this is too much he was a warden and he was a teacher this is so surprised their pocket monies were snatched imagine being a warden and a teacher snatching a little girl's pocket money and he used to utilize those pocket money to buy vegetables the local meats and take back to you know alo what does it mean it means that Sri Yomken Bagra has underestimated the education system the people the parents the entire citizen of Sri Yom District so stories are lengthy I would like to add on to some other thing see at the moment at this right moment as our brother has highlighted the chronology of the case the safe part the painful part is that the accused person is roaming freely in the market he is in the bail under section 435 of CPC 1973 we are so confused now as we have heard that according to POCSO Act 2012 such accused person are non-bailable and such accused person has such case has to be disposed within 509 days that's one year and five months now it's been 270 days even and the trial haven't started therefore you know I request the honorable court to prepond the trial which has been given in the month of October as October is a month of festival it's a month of holiday and you know it is it is it is you know insecure a criminal roaming openly in the market insecure for the life of our parents the victim children and people who are supporting this case anything can happen and besides that because of delay in the justice delay in the trial entire community of CME district are in pain are in trauma everybody is waiting when the government when our honorable court will give justice besides besides of such criminal person you know children are not getting motivated to study anymore they are unwilling to study unwilling to go to school interact any teacher they have lost faith in the very notion of teacher which is why there is decline in the enrollment rate and I think till now in the entire state according to 2018 and 19 data there are 311 schools have been defunct and perhaps this could be one of the causes isn't it so the very notion of these causes this very scenario reflect the idea of beti bachau beti barau stated by our good government i also request our government ngos community based organization student unions intellectuals and each citizen of Arnachal Pradesh to come forward in the journey of our battle this battle is not the battle of only the victim child of Karaw village it is the battle of our state dear people of Arnachal Pradesh we the senior men need your love support encouragement we need your power for the early justice early justice of this case has a h is झाल झाल